Good morning everybody. I am PL Nareda, Assistant Professor. And today we will study solved paper of REET. आज हम इस वीडियो में REET का पिछले साल का पेपर यानी गत वर्ष की जो पेपर है उसको सॉल्व करेंगे। इस पेपर को, इस वीडियो को देखने के बाद आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाएगा, क्योंकि आपको पता चलेगा कि REET में किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप REET के पेपर को सॉल्व करें और अच्छी सफलता प्राप्त करें। तो देखिए, वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपका जो REET लेवल फर्स्ट english का पेपर है वो पूरी तरह से सॉल्व हो जाए और आपको अच्छे नंबर मिले। REET सॉल्व पेपर, पहला क्वेश्चन देखिए, choose the correct order of words. ये टेंस वाला वाक्य है, टेंस से रिलेटेड क्वेश्चन है और अगर आपको टेंस की नॉलेज है तो ये आपको आंसर आ जाएगा। Choose the correct order of word, शब्दों का सही क्रम जमाइए। यहाँ पे चार ऑप्शन है, do you live where, do live you where, where do you live, where do, where you do live do. यहाँ पर आपका जो आंसर है वो होगा वेयर डू यू लिव, क्योंकि जब हम किसी से क्वेश्चन पूछते हैं तो सबसे पहले डब्ल्यू एच वर्ड होता है, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग किया जाता है, फिर सब्जेक्ट का प्रयोग किया जाता है और उसके बाद जो वर्ब होती है उसका प्रयोग किया जाता है। तो आपका आंसर होगा वेयर डू यू लिव। चलिए, चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following has a correct sentence. इनमें से करेक्ट सेंटेंस कौन सा है, यानी सही सुव्यवस्थित कौन सा सेंटेंस है। He gave her a book, he gave a book her, he her gave a book, he a book gave her. सही आंसर है he gave her a book. ये सही क्यों है? सबसे पहले हमें सब्जेक्ट लिखना पड़ता है, फिर वर्ब, और यहाँ पे डबल ऑब्जेक्ट है हर और ए बुक, एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। तो सब यहाँ पे सेंटेंस में इस तरह का जब वाक्य आता है तो सबसे पहले सब्जेक्ट जो कि यहाँ।
डायरेक्ट। इस तरह से सेंटेंस का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, complete the following sentence with the correct option. Sentence को करेक्ट ऑप्शन के माध्यम से सही कीजिए। द स्काई सडनली बिकेम, आसमान अचानक हो गया। क्या हो गया? आसमान अचानक हो गया। अब यहाँ पे ये जो शब्द है darkly, dark, darkness, darken. Darkly कोई शब्द नहीं होता। डार्कनेस का मतलब होता है अंधेरापन। डार्कन थर्ड फॉर्म है और डार्क जो है फर्स्ट फॉर्म है। तो यहाँ पर सही जो आंसर होगा वो होगा डार्क। अचानक जो है आसमान नीला पड़ गया। सिर्फ नीला शब्द का अर्थ आपको यहाँ पे भरना है। अगला क्वेश्चन है, which one of the following word is noun. इनमें से नाउन कौन सा है? ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से नाउन कौन सा है? नाउन मतलब संज्ञा कौन सी है? तो इसका आंसर होगा राइटर। राइट वर्ब है, रोट वर्ब है, रिटन वर्ब है। ये राइट, रोट, रिटन इसकी थर्ड फॉर्म है, first form, second form, third form. तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है राइटर। राइटर का मतलब होता है लेखक। ये सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सप्लाई द करेक्ट प्रोनाउन। यहाँ पे सही प्रोनाउन का प्रयोग कीजिए। Arun and Lata have a house. देखिए Arun and Lata have a house. Pronoun का मतलब होता है सर्वनाम। अब आपको यहाँ पे अरुण और Lata have a house, house is quite big. Arun और लता इन दोनों की जगह पे, यानी संज्ञा की जगह पे जो शब्द काम में लेना है वो है। तो अरुण और लता की जगह पे आप क्या शब्द काम में लेंगे? अरुण और लता की जगह पे आपको काम में लेना पड़ेगा देयर हाउस। यहाँ पे देयर का प्रयोग होगा, न कि हिज, हर और देयर्स, क्योंकि हिज एक अरुण के लिए, हर लता के लिए, लेकिन यहाँ पे दोनों हैं इसलिए देयर का प्रयोग होगा। तो सही आंसर होगा देयर, उनका घर। Pick out the verb from the following. इनमें से वर्ब आपको पिक आउट करनी है, वर्ब कौन सी है? सही आंसर है आपका क्रिएट। क्रिएट का मतलब होता है निर्माण करना। क्रिएशन वर्ब नहीं है, क्रिएटर वर्ब नहीं है और क्रिएटिविटी वर्ब नहीं है। क्यों? क्रिएटर का मतलब होता है निर्माण करने वाला, क्रिएशन मतलब निर्माणकारी, क्रिएटिविटी मतलब रचनात्मकता। तो जो वर्ब है वो सिर्फ और सिर्फ क्रिएट है। Select the correct verb from, select the correct verb form. यहाँ पे आपको सही वर्ब का प्रयोग करना है। Sachin has many records.
देखो ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का वाक्य है और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में हेज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग होता है। अब यहाँ पे ब्रोकन वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं होती, सही आंसर आपका ब्रोकन है। ब्रोक सेकंड फॉर्म है और ब्रेकन, ये दोनों तो बिल्कुल गलत है, ये ऐसी कोई वर्ब होती नहीं है। ब्रोक सेकंड फॉर्म है, लेकिन आपको चूंकि वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करना है इसलिए आपका आंसर होगा broken. Fill in the correct form of the verb, यहाँ पे सही फॉर्म का आपको प्रयोग करना है। The train had left before I, और फिर खाली जगह द स्टेशन। जब ऐसा सेंटेंस होता है जिसमें एक तरफ हेड और वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है, मैं आपको टेंस वाले वाक्य में बता चुका हूं, जब आपको हेड और थर्ड फॉर्म एक जगह हो और दूसरी तरफ बिफोर या आफ्टर का प्रयोग हो तो उसके बाद हमेशा वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग आप करेंगे। अब इनमें से वर्ब की सेकंड फॉर्म कौन सी है? एक तो है reached, was reach, had reach, was reached. इनमें से वर्ब की सेकंड फॉर्म है रिच्ड, तो सही आंसर आपका होगा रिच्ड, यानी the train had left before I reached the station. Complete the following sentence, इस सेंटेंस को पूरा कीजिए। If we a lottery we will buy a car, ये कंडीशनल सेंटेंस है। कंडीशनल सेंटेंस में एक तरफ जो है अगर प्रेजेंट टेंस होता है तो दूसरी तरफ सिंपल फ्यूचर टेंस होता है। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि इधर we will buy a car, हम एक कार खरीदते, हम एक कार खरीदते या हम एक कार खरीदेंगे, तो इधर आपको सिंपल प्रेजेंट टेंस का प्रयोग करना है। और सिंपल प्रेजेंट टेंस में क्या होता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करते हैं, उसके साथ हम कुछ भी नहीं लगाते। अब आप देखो इन चार ऑप्शन में से वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कौन सी है। Answer number D, win. If we win a lottery, अगर हम लॉटरी जीतते हैं, we will buy a car, तो हम कार खरीदेंगे। ये आपका सही आंसर होगा win. Supply an appropriate determiner, यहां पर आपको उचित डिटरमाइनर का प्रयोग करना है। डिटरमाइनर्स का प्रयोग करने में अक्सर बच्चे गलती कर देते हैं। अब मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ। आई हैव खाली जगह है glass of milk every morning. यहाँ पे ग्लास ऑफ मिल्क, ग्लास क्योंकि एक काउंटेबल नाउन है जिसको हम गिन सकते हैं, गिलास, तो इसके साथ ए का प्रयोग होगा क्योंकि यहाँ पे जी साउंड आ रहा है। अगर A E I O U sound होता तो हम एन का प्रयोग करते, क्योंकि ग्लास एक है तो एक के लिए ए या एन का प्रयोग होता है। लेकिन यहाँ पे जी से स्टार्ट हो रहा है तो हम सिर्फ ए का प्रयोग करेंगे, ए एन का प्रयोग नहीं करेंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा I have a glass of milk every morning, मैं रोज सुबह एक ग्लास दूध का पीता हूँ। ये इसका आंसर हो जाएगा। सप्लाई एन अप्रोप्रिएट डिटरमाइनर्स, एक डिटरमाइनर्स भरी है यहाँ पे, फिर से डिटरमाइनर्स है। माय नेबर इज, फिर खाली जगह है, ऑनेस्ट पर्सन। देखो यहाँ पे ऑनेस्ट जो है इसमें एच साइलेंट रहता है और इसको बोलते हैं ओ ऑनेस्ट, इसको होनेस्ट नहीं बोलते हैं, इसको ऑनेस्ट बोलते हैं। और ऑनेस्ट मतलब यहाँ पे ओ की ध्वनि आ रही है, तो जहाँ पे ओ की ध्वनि आती है वहाँ पे एन का प्रयोग होता है। तो हमारा सही आंसर होगा an honest person. My neighbour is an honest person. Which one of the following sentence express possibility. ये मॉडल है और पॉसिबिलिटी का प्रयोग कौन से मॉडल में होता है। देखिए, there are dark clouds in the sky, आसमान में काले बादल हैं। अब आपको पॉसिबिलिटी दर्शानी है। It will rain, it shall rain, it may rain, it must rain. Possibility बताने के लिए मे का प्रयोग होता है और आपका सही आंसर होगा इट मे रेन। बारिश हो सकती है, बादल तो हो ही रहे हैं तो बारिश हो सकती है, संभावना है, तो यहाँ पे आ जाएगा it may rain. Pick out the sentence which has the meaning as the following. इनमें से उस सेंटेंस को चुनिए जिसका अर्थ ऐसा है, जैसे no other animal is as brave as the tiger. ये तो सेंटेंस हुआ, no other animal is as brave, कोई भी जानवर इतना बहादुर नहीं है एज द टाइगर, जितना कि टाइगर है। अब इन सेंटेंस को समझिए, the tiger is a brave animal, the tiger is a brave as a any other animal, the tiger is the bravest of all animals, no animal except the tiger is brave. यहाँ पर आपका आंसर होगा C, the tiger is the bravest of all the animals. Tiger जो है वो सब जानवरों में सबसे बहादुर है। ये आपको इस तरह से प्रयोग करना पड़ेगा, ये सुपरलेटिव डिग्री है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन आता है 44, complete the following sentence with the correct form of adjective. Adjective का प्रयोग करके आपको इसको पूरा करना है। अनुपम इज, द खाली स्थान है यहाँ पे, boy in the whole of the class, यानी अनुपम जो है उसके बारे में बताना है कि वो क्या है, the tallest, the taller, the most tall, the more tall. मैं आपको बता दूं, जब सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग करते हैं तो उसके साथ द का प्रयोग होता है और उसमें ई एस टी जुड़ता है, जैसे कि द टॉलेस्ट यानी सबसे बड़ा बच्चा अनुपम है कक्षा का, यहाँ पे सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग किया गया है। Pick out the sentence which has the same meaning as the following. यहाँ पे आपको वैसा का वैसा सेंटेंस पिक आउट करना है जैसा कि क्वेश्चन में पूछा है। और क्वेश्चन क्या है? The last question was the most difficult question. इसमें कहा है कि जो अंतिम क्वेश्चन था वो बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन था। अब इसका भावार्थ वैसा का वैसा दूसरे सेंटेंस में कहाँ पर है? The last, the question were very difficult, the last question was more difficult than any other question, some questions were very difficult, only the last question was very difficult. तो यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर जो बी है answer, the last question was more difficult than any other question, यानी अंतिम जो क्वेश्चन था वो ज़्यादा डिफिकल्ट था बजाय दूसरे क्वेश्चंस के। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 46 आता है, the father said to his daughter when will you return. ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट का क्वेश्चन है। अब देखिए इसको हम कैसे बनाएंगे, रिपोर्टेड स्पीच जिसको कहा जाता है। In reported speech the above sentence will be, यहाँ पर ये जो रिपोर्टेड स्पीच है, the father said to his daughter, तो पिताजी ने उसकी पुत्री से कहा व्हेन विल यू रिटर्न, तुम कब लौटोगी। The father ask his daughter, ये तो हमने यहाँ पे बता दिया कि पिताजी अपने बेटे से क्वेश्चन कर रहे हैं, इसलिए आस्क का प्रयोग हुआ है। और जब आस्क का प्रयोग होता है तो उसके बाद फिर जोड़ने के लिए डब्ल्यू एच शब्द को ही काम में लेते हैं। तो देखिए डब्ल्यू एच शब्द यहाँ पे सभी में डब्ल्यू एच शब्द से जोड़ दिया गया है। व्हेन, और फिर क्या होता है जब हम ऐसे सेंटेंस को इनडायरेक्ट स्पीच बनाते हैं तो फिर सबसे पहले सब्जेक्ट का प्रयोग करेंगे। व्हेन, व्हेन के बाद सी। अब देखो इसमें when she would return, would return, would return, when, when would she return, when she will return, when she would return. यहां पर देखिए आपका जो आंसर ए है और आंसर डी है, इन दोनों में थोड़ा सा अंतर है। इसमें क्वेश्चन मार्क लग रहा है और इसमें क्वेश्चन मार्क नहीं लग रहा। जब हम रिपोर्टेड स्पीच बनाते हैं तो जो क्वेश्चन वाला होता है, जैसे व्हेन विल यू रिटर्न और फिर क्वेश्चन मार्क, तो उसको रिपोर्टेड स्पीच बनाते समय वो क्वेश्चन मार्क हट जाता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो होगा व्हेन सी वुड रिटर्न, यानी उसमें से क्वेश्चन मार्क हट जाएगा। आपका सही आंसर होगा डी।
इसके बाद है the teacher said to the students be polite in your speech. Teacher ने स्टूडेंट से कहा कि तुम्हारा व्यवहार विनम्र रखो, be polite in your speech. ये ऑर्डर है और ऑर्डर को जोड़ने के लिए आस्क से भी जोड़ सकते हैं। In reported speech the above sentence will be the teacher ask the student, teacher ने स्टूडेंट से कहा, और ऐसे सेंटेंस को टू से जोड़ते हैं, to be polite in their speech. इसका आंसर होगा जो है यहाँ पे देखिए, to be polite in their speech, to से हम इसको जोड़ देंगे और फिर वैसा का वैसा be polite in your speech, your जो है वो देयर में चेंज हो जाएगा। इसमें दो ही चेंज करने हैं, एक तो जोड़ने के लिए ऐसे सेंटेंस को टू का प्रयोग करते हैं और दूसरी बात वो जो your speech है वो देयर में बदल जाएगा। तो आपका आंसर होगा A. My neighbour said to me, मेरे नेबर ने कहा, I am going out for a few days. In reported speech the above sentence will be, यहाँ पर माय नेबर टोल्ड मी, यहाँ तक तो है ही सही, I am going out for a few days, I जो है वो किसमें चेंज होगा, वो सब्जेक्ट के अनुसार यानी ही में बदल जाएगा, आई जो है ही में चेंज हो जाएगा और I am going यानी वो हो जाएगा चेंज वाज गोइंग में, और फॉर अ फ्यू डेज यानी कि मैं कुछ दिनों के लिए जा रहा हूँ। तो सही आंसर आपका हो जाएगा he was going out for a few days. I जो है ही में बदल जाएगा। अब चूंकि टेंस भी बदलना है आपको, तो I am यहाँ पे जो था I am, तो I am की जगह ही वाज हो जाएगा, he was going out for a few days. तो सही आंसर आपका हो जाएगा ए। अब देखिए question number 49, the word magnificent is similar in meaning. Magnificent का सही सही अर्थ आपको यहाँ पे बताना है। मैग्निफिसेंट का मतलब होता है भव्य। अब आपके आंसर है जैसे very large, grand, huge, royal. तो यहाँ पे ग्रैंड जो शब्द होता है उसका मतलब होता है भव्य। वेरी लार्ज मतलब बहुत बड़ा, ह्यूज मतलब विशाल और रॉयल का मतलब शाही। लेकिन आपको यहाँ पे भव्य उसका अर्थ बताना है, इसलिए ग्रैंड जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। आगे देखिए, the word bliss has a meaning similar to. Bliss का क्या शाब्दिक अर्थ है? ब्लिस, ब्लिस का मतलब होता है खुशियां, तो इसका सही अर्थ होगा हैप्पीनेस।
एंगर आप जानते ही हैं, गुस्सा, डार्कनेस मतलब अंधेरा और इनोसेंस मतलब मासूमियत। तो इसका सही आंसर होगा happiness. The opposite of similar is, similar का अपोजिट शब्द क्या होता है? सिमिलर मतलब समान, तो इसका जो अपोजिट होगा वो हो जाएगा डिफरेंट यानी अलग। इन अनसिमिलर और इनसिमिलर कोई वर्ड नहीं होते हैं और नियर का मतलब होता है पास, तो इसका सही आंसर है डिफरेंट। क्वेश्चन नंबर 52 देखिए, the word approve is opposite in meaning to. Approve का मतलब होता है सहमति देना। अब सहमति का मतलब क्या होगा? किसी चीज को रिजेक्ट करना, तो इसका आंसर हो जाएगा रिजेक्ट। कंफर्म का मतलब होता है निश्चित करना, एक्सेप्ट का मतलब होता है स्वीकार करना और रिटर्न का मतलब होता है लौटाना। तो यहाँ पे अप्रूव मतलब सहमत करना, किसी चीज़ पे सहमति देना और किसी चीज़ को रिजेक्ट कर देना, तो सही आंसर हो गया reject. Pick out the word which is spelled correctly. यहाँ पर सही शब्द की स्पेलिंग बतानी है। सिंसियरली जो लिखा हुआ है उसकी स्पेलिंग आपको बतानी है और सिंसियरली की सिंसियरली की स्पेलिंग होती है जो आप एप्लीकेशन में लिखते आते हैं, since S I N C E और आर ई एल वाई, री, सिंसियरली, ये सही स्पेलिंग होती है, इसमें कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। Which of the following word has correct spelling. यहाँ पे फिर एक स्पेलिंग का ये क्वेश्चन है, जैसे नॉलेज की स्पेलिंग होती है तो ये K N O W L E D G E, knowledge, इसको नॉलेज बोलते हैं और इसकी स्पेलिंग होती है K N O W L E D G E, knowledge. Which one of the following word begins underline with a different sound. यहाँ पर जिसके अंडरलाइन हो रहा है उस साउंड पे जोर देते हुए बताइए कि कौन सा साउंड अलग है। देखो काइट, कूल, केमिस्ट्री और सिटी, इन तीन में काइट में, कूल में और केमिस्ट्री में क से स्टार्ट हो रहा है, लेकिन जो सिटी है वो उसमें आवाज स की आ रही है, तो ये डिफरेंट साउंड हो गया। Point out the word which ends in a sound underline different from that in other. यहाँ पर भी जो शब्द अंडरलाइन है और जिसकी ध्वनि अलग है उसको चूज करना है। हु, देखो ए में दिया है हु, बी में है फ्लू और सी में है स्लो और डी में है सू। हु, फ्लू, स्लो और सू, तो यहाँ पे किस शब्द की ध्वनि अलग आपको लगी?
Who, flew, सू, स्लो। यहाँ पे जो सी है आंसर उसमें ओ की ध्वनि आ रही है, स्लो, इसमें ओ जो यहाँ पे अंडरलाइन शब्द है उसका ओ बन रहा है, जबकि हु, फ्लू, सू इन तीनों में ऊ की ध्वनि आ रही है और इसमें ओ की ध्वनि आ रही है, इसलिए ये अलग है। Identify the word in which middle sound is different from that in. यहाँ पे जो ये जो वर्ड दिए हैं इनमें से मिडिल साउंड आप अलग छांटना है। देखिए फर्स्ट में है सीन यानी ई की ध्वनि, फिर हिट और ये हीट और ये ब्रीफ, तो यहाँ पे अलग होगा हिट। इसमें हिट में छोटी ई की मात्रा यानी छोटी ई की ध्वनि आ रही है, हिट, इसको हम एक साथ बोलते हैं, जबकि इसमें सीन, हीट और ब्रीफ इन तीनों की ध्वनि एक जैसी है। Which one of the following word has a different sound underline at the end, at the beginning. यहाँ पे चार शब्द दिए हैं और इनकी ध्वनि आपको अलग ध्वनि छांटनी है। पहला है श्योर, दूसरा है सेल, तीसरा है सेल, चौथा है साइकोलॉजी। अब इसमें से किस शब्द की ध्वनि जो है अलग आ रही है? देखो श्योर, सेल, सेल, साइकोलॉजी, कौन सा शब्द अलग है? श्योर, ये जो शब्द है इसको श्योर बोलेंगे, श्योर। सेल, सेल एक जैसी ध्वनि है। साइको तो इसमें भी एक ही है, लेकिन ये जो है श्योर, इसको बोलते हैं श्योर, श्योर मतलब निश्चित रूप से, तो ये अलग हो जाएगा answer. Point out the word which has a different sound underline at the end. यहाँ पे एंड में जो ध्वनि अलग हो उसको अलग छांटिए, जैसे लाफ, ग्राफ, हाई और हाफ। देखो इसमें, इसमें और इसमें लास्ट में फ यानी फ की आवाज़ आ रही है, लाफ, ग्राफ, हाफ। लेकिन जो हाई है उसमें ध्वनि ह की आ रही है, औरों में फ की आ रही है, लेकिन इसमें आ रही है ह की, हाई। तो ये आंसर आपका हो जाएगा हाई। इसके बाद है in which one of the following word do the letter the have a different sound, यानी टी एच की ध्वनि किसमें अलग है। देखिए दिस, दैट, थिन और देहर। दिस, दैट, देहर, इन तीनों में द की ध्वनि है, लेकिन अपना जो चौथा है उसमें इसको दिन नहीं बोलेंगे, इसको थिन बोलते हैं, थिन, इसीलिए आपका आंसर हो जाएगा थिन। तो साथियों ये REET लेवल फर्स्ट का लैंग्वेज फर्स्ट का पेपर मैंने सॉल्व किया, आपको कैसा लगा कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वहाँ पर और भी REET के वीडियो हैं उनको देखिए। Thank you.